अब मायके मत आना। कावेरी अपने मायके में इकलौती बेटी और भाभी की इकलौती ननद थी। उसकी हर बात मानी जाती थी और अपने माँ बाप की बहुत ही लाडली थी। उसके भाई की शादी को एक साल हो गया था और वो जल्द ही बुआ बनने वाली थी। वो दिन भी आ ही जाता है और उसकी भाभी नंदिनी एक प्यारी सी बेटी को जन्म देती है। कावेरी बहुत खुश होती है, पर उसको एक खटका सा होता है कि जैसे उसकी जगह किसी और ने ले ली।
माँ, अब तो जो होगा इसी के हिसाब से होगा ना।
अरे ये अभी इतनी छोटी है, तूने अभी से ये बातें चालू कर दी।
नहीं माँ, बस ऐसे ही सोच रही थी।
कुछ समय निकलता है, नंदिनी की बेटी खुशबू बड़ी होने लगती है।
दादी, आज आप मेरे लिए भिंडी बना दीजिए।
शांति अपनी बेटी कावेरी से पूछती है, क्या कावेरी, तू खा लेगी भिंडी?
नहीं माँ, मैं तो भिंडी नहीं खाऊंगी, आप आलू बना लो।
शांति भी अपनी पोती का नहीं सोचती और अपनी बेटी के लिए ही आलू बनाती है। नंदिनी को बहुत बुरा लगता है, वो अपनी बेटी के लिए अलग से भिंडी बनाती है, पर नंदिनी अपने पति से कुछ नहीं कहती। लेकिन ये सब अब बहुत ज़्यादा होने लगा था। वो रोज़ ही देखती थी कि उसकी ननद को अपनी ही भतीजी से चीड़ होने लगी है। उसको अपने मायके आए काफ़ी दिन हो गए थे, पर वो जाने का नाम ही नहीं ले रही थी। कावेरी अपने पति संजीव से घुमा फिराकर बात करती है। सुनो ना, दीदी कब तक जाएंगी? <laughs> मैं इसलिए पूछ रही हूँ जिससे उनके लिए कुछ बनाना हो तो टाइम से बन जाए ना।
हाँ, मैं आज ही बात कर रहा था उनसे, शायद कल जीजा जी आने वाले हैं, वो कल चली जाएंगी।
चलो छुट्टी हुई, एक दिन की बात और है। अगले दिन नंदिनी की ननद चली जाती है। घर का माहौल थोड़ा ठीक होता है। खुशबू भी अपनी दादी के पास रहने लगती है और उन्हीं के हाथ का बना खाना खाती है। समय बीतता है और नंदिनी को एक बेटा होता है। उधर उसकी ननद कावेरी को इतने सालों में कोई बच्चा नहीं हुआ था। उसे उसकी भाभी और उसके बच्चों से चिढ़ होने लगी थी। इस बार वो काफ़ी टाइम बाद मायके आई।
और भाभी, दो दो बच्चे कर लिए, कैसी कट रही है ज़िंदगी? <laughs> मेरे तो मज़े हैं, कोई जिम्मेदारी नहीं है।
वो ताना मारते हुए अजीब सा हंसने लगती है। नंदिनी कुछ कहती नहीं, पर वो समझ जाती है कि उसकी ननद को अपनी कमी का एहसास हो रहा है, पर वो जताना नहीं चाहती। थोड़ी देर बाद वो बच्चों से मिलती है। बच्चे बुआ बुआ करते हुए लिपट जाते हैं, पर वो उनको दूर से ही प्यार कर लेती है और बाद में छोटे मोटे गिफ्ट दे देती है। थोड़ी देर में संजीव सबको बाहर ले जाने का प्लान बनाता है।
मुझे तो मॉल जाना है, शॉपिंग करनी है।
पर बच्चे पार्क जाने की जिद करते हैं। संजीव आखिरकार अपनी बहन की बात ही मानता है। सब लोग मॉल ही जाते हैं। बच्चे खिलौने के लिए जिद करते हैं, पर नंदिनी कोई महंगा खिलौना नहीं लेती, पर एक सस्ता वाला ले लेती है। घर आकर,
अरे खुशबू, ये क्या है? इतना छोटा सा खिलौना बिल्कुल बेकार लग रहा है। ये देख, मैं तेरे लिए लाई हूँ इतना बढ़िया खिलौना।
खुशबू अपनी माँ का दिया हुआ खिलौना फेंक कर बुआ वाले खिलौने से खेलने लगती है। फिर कावेरी अपने भतीजे को बुलाती है।
मिंकू, दिखा तुझे मम्मी ने क्या दिलाया।
मिंकू का खिलौना तो बड़ा था।
वाह, तुझे तो बहुत बड़ा खिलौना दिला दिया। <laughs> ये अच्छा है। देख खुशबू, तेरी मम्मी ने भाई को तो इतना बड़ा खिलौना दिला दिया और तुझे इतनी छोटी सी चीज़ दिलाई। <laughs> मुझे तो लगता है तेरी मम्मी तुझे प्यार नहीं करती।
अब खुशबू के मन में ये बात घर कर जाती है कि उसकी मम्मी भाई को ज़्यादा प्यार करती है। वो नंदिनी से कटी कटी रहने लगती है और हर समय बुआ बुआ करती। नंदिनी कितना भी बुलाए खुशबू उसके पास जाती ही नहीं। कावेरी को कोई प्यार तो ज़्यादा था नहीं, वो तो बस अपने भतीजे भतीजी को अपनी भाभी से दूर करना चाहती थी। उसे इस बात की चिढ़ थी कि एक तो खुशबू के आने से उसकी जगह चली गई और दूसरा उसका अभी तक कोई बच्चा नहीं हुआ था। एक दिन संजीव नया घर लेने का सोचता है।
माँ, हम सब चलते हैं ना घर देखने।
सबको घर बहुत पसंद आता है, पर कावेरी अटक जाती है।
मुझे तो अच्छा नहीं लग रहा, और वैसे भी मैं इनको भी तो दिखाऊंगी ना।
अरे जीजा जी को दिखाने की क्या ज़रूरत है, मतलब लेना तो मुझे है, हम ले रहे हैं, घर तो हमारा है ना।
अच्छा, बीवी बच्चों के सामने तुम मुझे हमारा घर हमारा घर बोल रहा है।
अरे पर तो इसमें गलत क्या है, हमारा ही तो है घर, रहना तो हम सबको है।
ये बात कावेरी को बुरी लग जाती है। वो अपने खुद के घर जाने की बात करने लगती है।
अरे ये क्या बात हुई दीदी, इसमें नाराज होने वाली क्या बात है?
हाँ भाई, मैं सब समझ रही हूँ, तेरी बीवी ने ही सिखाया होगा ना ये सब।
अरे मैं क्यों सिखाऊंगी कुछ भी, मुझे क्या पढ़ना भाई बहन के बीच में। बस ऐसे ही गर्मा गर्मी में सब लोग घर आ जाते हैं। कावेरी आते ही भूख भूख करने लगती है। अरे भाई नंदिनी, जल्दी से कुछ बना लो, कावेरी को भूख लगी है। नंदिनी को गुस्सा आता है। हाँ कर तो रही हूँ ना, मैं भी तो आप लोगों के साथ ही घर आई हूँ ना।
देखा माँ, इसे मेरा आना पसंद ही नहीं है। ये बच्चों को भी मेरे पास आने नहीं देती। मैंने देखा है, जब मैं बुलाती हूँ तो ये बच्चों को कसकर पकड़ लेती है।
अरे कैसी बात कर रही हो दीदी, मुझसे ज्यादा बातें तो वो आपसे करते हैं और आप उन्हें क्या क्या सिखाती हैं मुझे सब पता है।
अरे ये क्या हो रहा है घर में, छोटी छोटी बातों को इतना बड़ा क्यों बना रहा है सब?
पर कावेरी का मुंह फूला हुआ था। वो पैर पटकती हुई अपने घर चली जाती है। उसके जाने के बाद संजीव अपनी माँ से बात करता है।
माँ वैसे कावेरी बहुत ही बात का बतंगड़ बना देती है। जब रहना हम सबको है तो इसमें जीजा जी को भी दिखाओ, ये क्या बात हुई? उसे तो आदत हो गई है बात बात पर मुझे और नंदिनी को नीचे दिखाने की। नंदिनी हमारे घर के बीच में कुछ बोलती नहीं है, फिर भी उसके पीछे पड़ी रहती है।
इतनी ही देर में बच्चे खेलते हुए आ जाते हैं। नंदिनी खुशबू को अपने पास बुलाती है, पर वो आती ही नहीं।
मम्मी इतनी देर से तुम्हें बुला रही है ना, तुम उनके पास क्यों नहीं जा रही हो?
क्योंकि बुआ ने बोला था मम्मी मुझे प्यार नहीं करती, वो भाई को ज़्यादा प्यार करती है, इसलिए अब मैं भी मम्मा से बात नहीं करूँगी और मैं भाई के साथ भी नहीं खेलूँगी।
अरे ऐसा नहीं है बेटा, उन्होंने ऐसा क्यों बोला?
उस दिन वो भाई के लिए इतना बड़ा खिलौना लाई थी और मेरे लिए इतना छोटा सा, तब बुआ ने बोला था। और वो ये भी बोल रही थी कि दादी भी भाई को ही ज़्यादा प्यार करती है।
ये सुनकर तो शांति को भी बहुत गुस्सा आता है। उसकी बेटी छोटे छोटे बच्चों के मन में कैसी कैसी बातें डाल गई है। शांति की आंख में भी आंसू आ जाते हैं।
देख लिया माँ, आपकी बेटी हमारे घर आकर क्या क्या करती है, शोभा देता है क्या ये सब?
शांति तो शर्म के मारे कुछ बोल ही नहीं पाती, लेकिन उसने मन में सोच लिया था कि वो अब अपनी बेटी को घर कम ही बुलाया करेगी। कावेरी को आए हुए बहुत दिन हो गए थे और वो मायके नहीं आई थी। एक दिन उसका फोन आया।
अरे भाई मैं आई नहीं तो किसी ने बुलाया भी नहीं, लगता है मेरा आना किसी को अच्छा नहीं लगता।
अरे नहीं नहीं बेटा, लड़कियां तो घर की रौनक होती है, तुम तो पहली लड़की हो घर की, तुमसे तो हमारी इज्जत है।
अरे रहने दो माँ, जब से खुशबू आई है आपको मेरी परवाह ही कहाँ है। भाई ने भी मेरे लिफाफे में पैसे कम कर दिए हैं।
तू भी ना पता नहीं क्या क्या सोचती है। अरे भाई के ध्यान में नहीं रही होगी बात, वो वैसा नहीं है।
माँ आपको पता नहीं है, ये आपकी बहू है ना, बहुत तेज़ है, आपके खिलाफ बच्चों को भड़काती है।
बच्चों को कौन भड़काता है, कौन किसको क्या कहता है, मुझे बहुत अच्छे से पता है कावेरी। बच्चे ना झूठ नहीं बोलते। ये सुनती ही कावेरी हेलो हेलो करने लगती है, जैसे कि आवाज़ ही नहीं आ रही हो। शांति भी ज़्यादा ध्यान नहीं देती और ना ही उसको फ़ोन मिलाती है। मम्मी जी, दीदी नहीं आई बहुत दिनों से, कोई बात हुई है क्या? नहीं, कोई बात नहीं हुई, शायद उसके घर पर कोई काम चल रहा है इसलिए नहीं आ रही। तो उन्हें और जीजाजी को खाने पर बुला लें, बहुत दिन हो गए हैं। शांति बात को टाल देती है। उसका ज़्यादा मन नहीं होता कि उसकी बेटी अब ज़्यादा मायके आए। उसे अब ये भी लगने लगा था कि जब भी वो आती है लड़ाई ही करवाती है। हाँ देखते हैं, अभी तो कह रही थी कि एक दो महीने लग ही जाएंगे। नंदिनी भी समझ जाती है और बात आई गई हो जाती है। कुछ दिन बाद कावेरी खुद ही आ जाती है और स्वभाव अनुसार वो सब वापस चालू कर देती है। अपनी भाभी पर हुक्म चलाना, बच्चों को उल्टी सीधी बातें सिखाना। पर इस बार शांति का बर्ताव उसकी तरफ बदला हुआ था। नंदिनी देख लो, बच्चों से पूछ लो क्या खाएंगे। उन्हें तो भिंडी पसंद है पर दीदी नहीं खाती ना। हाँ तो कोई बात नहीं, उसको जो पसंद होगा वो बना लेगी, तुम अपने बच्चों का देख लो।
नंदिनी समझ जाती है कि कुछ बातें सास को भी समझ में आ गई है। काफ़ी रात होती है और कावेरी जाने के लिए बोलती है। उसका तो मन था कि उसे कोई रोक ले जिससे वो रुक जाए, पर सब देख चुके थे कि वो अपने मायके आकर कितनी लड़ाइयाँ करवाती है, इसलिए किसी ने उसे रुकने के लिए बोला ही नहीं और वो बेमन से अपना सामान उठाती है और चली जाती है। सुहाना, जो कि काफ़ी पढ़ी लिखी होती है, उसकी शादी हो जाती है रमन से। ससुराल में सिर्फ सास, ससुर और ननद कमली होते हैं।
बहू के रूप में मुझे बड़ी ही सुंदर और संस्कारी बेटी मिली है। अरे ओ कजरिया, कुछ सीख ले अपनी भौजी से। सारा दिन बस टीवी पर गाना सुनती है, कभी लाल दुपट्टा तो कभी चुनरी चुनरी।
अम्मा, काहे लिए ताना मारती हो? आजकल के लड़कों को संस्कारी लड़की अच्छी लगती है और चुनरी तो कितनी प्यारी दिखती है, इसीलिए हम चुनरी के गाने बहुत पसंद करते हैं और हम सुन लेते हैं।
हाँ, जब तू ब्याह करके जाएगी ना तो तुम्हें मनीष मल्होत्रा के डिजाइन किए हुए चुनरी देवेंगे। जा अब जाके अपनी भाभी के साथ खाना बनाने में मदद कर और कुछ सीख ले अपनी भौजी से।
अरे मम्मी जी, मैं कर लूँगी, आप क्यों कजरी को परेशान कर रही हो? कजरी, तुम जाके पढ़ाई करो, हम काम कर लेंगे।
पढ़ाई वो का होती है भाभी, हमने तो कभी नहीं की। कोनो खेल का नाम है का पढ़ाई?
माँ जी, ये क्या है?
अरे बहुरिया, वो क्या है ना, कजरी को बचपन से ही पढ़ाई लिखाई बिल्कुल पसंद नहीं थी, तो हमने कभी पढ़ने को लेके फर्ज भी नहीं किया। अब कभी पढ़ी लिखी है नहीं तो का जाने पढ़ाई लिखाई है। <laughs>
<laughs> काला अक्षर भैंस बराबर है इसके लिए तो।
भाभी, काला अक्षर तो कोयला बराबर हुए ना, ये भैंस बराबर का है बोले आप?
हम्म, तुम नहीं समझोगी कजरी। आओ मैं खाना बनाना सिखाती हूँ। फिर दोनों ननद भाभी खाना बनाने में लग जाती हैं। ऐसे ही एक दिन पोस्टमैन आता है।
मिसेस सुहाना, आपका पोस्ट आया है।
कजरी, जाके देखो पोस्ट आया है, मेरे हाथ में आटा लगा है।
ठीक है भाभी, हम अभी आते हैं। हाँ भैया जी, कौन पोस्ट है का?
ये लो, आपको ये खोलने के बाद ही पता चलेगा मैम। मैम आप यहाँ सिग्नेचर कर दीजिए।
सिग्नेचर वो का होता है?
अब हस्ताक्षर।
अच्छा, वो जो कलम से पेपर पर गोजा गोजी करते हैं वो।
गोजा गोजी नहीं, वो सिग्नेचर होता है।
आ, वो तो हमको नहीं ना आता। अंगूठा लगा सकते हैं, लगा देवे का?
सुबह सुबह जाने किससे पाला पड़ गया। ठीक है लगा दो।
फिर कजरी पेपर पर अंगूठा लगाकर एनवलप लेके किचन में आती है।
एक पेपर लाने के लिए ये आदमी आया, इससे अच्छा तो किताब का ही पन्ना फाड़ लेती भाभी, काम था तो।
कजरी वो पेपर दो रोटी रखने के लिए। तभी कजरी एनवलप से पेपर निकालकर उस पर रोटी रख देती है। अच्छा वो पोस्टमैन कुछ लाया था ना, क्या हुआ उसका?
हाँ तो वो आपने रोटी रखने के लिए पेपर मंगाया था ना भाभी, उस पे हम रोटी रख दिए।
अरे बुड़बक, वो रोटी रखने के लिए नहीं था। मैंने तुमसे वो वहां जो पेपर रखा है उस पर रोटी रखने के लिए कहा था। पढ़ी लिखी नहीं हो तो कॉमन सेंस तो होता है ना इंसान में।
का तीर कमान का बोली आप?
दिमाग दिमाग नहीं है तुम्हारे अंदर।
अम्मा भाभी हमको देखो कैसन कैसन बोल रही है।
क्या बहू, तू हमारी बेटी को क्या कह रही है? हाँ, खबरदार अगर इसे कुछ भी कहा तो। हम जिंदा है अभी, मरे नहीं है कि तू कुछ भी कह दे हमारी बेटी को।
एक तो पढ़ाई लिखाई नहीं कराई, बच्ची बनाकर रख दिया बाईस साल की घोड़ी को। अरे खुद ही भोगेंगी आप, मुझे क्या।
अच्छा सुन बहुरिया, कल कजरी को देखने लड़के वाले आ रहे हैं, हमारी बेटी को राजकुमारी की तरह तैयार करना, समझी?
तैयार तो मैं कर दूंगी, इसके दिमाग में अक्ल कौन डालेगा कि उन लोगों से कैसे बात करनी है।
अरे तू उसकी चिंता ना कर, हमारी बेटी बहुत ही समझदार है।
वहीं जब लड़के वाले आते हैं।
तो बेटी कहाँ तक पढ़ी हो? हम ग्रेजुएशन पास है।
व्हाट?
अब ओ, वो पंद्रहवीं की पढ़ाई जो ग्रेजुएशन कहता है ना।
It's graduation. Graduation तो कुछ नहीं होता। मॉम, आप किस गंवार से शादी करने के लिए लाए हो मुझे? इससे ग्रेजुएशन तक नहीं पता, क्या ही पढ़ी लिखी होगी। चलो यहाँ से, मैं इससे शादी नहीं कर सकता।
अरे बेटा सुनो तो।
लेकिन वो लोग वहां से चले जाते हैं। ऐसे ही कई रिश्ते आए, लेकिन कजरी की बेवकूफ़ी और अनपढ़ होने के कारण कोई भी उससे शादी करने के लिए तैयार नहीं होता, जिस कारण घर में टेंशन का माहौल बन जाता है।
बहू, कजरी के लिए एक रिश्ता आया है, अब तू ही है जो हमारी नाक कटने से बचा सकती है।
मैं कैसे बचाऊं? आपने ही अपनी लड़की को अनपढ़ रखा, तो इसमें मैं क्या कर सकती हूँ?
अरे बस लड़के वाले जो भी पूछे ना, उसका जवाब तू दे दीजो, बाकी सब मिलकर हम संभाल लेंगे। लड़का बहुत ही पढ़ा लिखा है, खानदानी लोग है, अच्छा घर द्वार है। अगर कजरी की शादी यहाँ हो गई ना तो राज करेगी राज। एक बार शादी हो गई तो कौन ही पूछेगा पढ़ाई का। अरे खुद ही इतने अमीर लोग हैं।
हम्म, ठीक है, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगी। वहीं अगले दिन लड़के वाले घर आते हैं।
Welcome बहन जी, welcome.
What?
इनका मतलब था welcome.
Mom, किस गवार के यहाँ आप ले आई हो? जब माँ ही अनपढ़ है तो बेटी कैसी होगी?
Don't worry, हमारी कजरी बहुत गुणी है। She is well educated. बहू की बातों से उन्हें तसल्ली मिलती है। सभी घर में आते हैं। ननद और बहू मिलकर सभी को चाय नाश्ता देते हैं।
तो बेटी, खाने में क्या बना लेती हो? <laughs> मैगी। क्या बाकी कुछ बनाना नहीं आता तुम्हें?
अ, इसके कहने का मतलब है कि मैगी इसे बिल्कुल नहीं पसंद, वो छोड़कर सारा खाना बहुत ही स्वादिष्ट बनाती है हमारी कजरी।
वाह वाह वाह, बहुत गुणी हो बेटा तुम तो।
आपने पढ़ाई कहाँ तक की है?
कजरी ने आई ए एस एम एफ की डिग्री ले रखी है।
<laughs> ये तो मुझसे भी ज़्यादा पढ़ी लिखी लग रही है। पता नहीं किस डिग्री के बारे में बात कर रहे हैं। अगर पूछ लिया तो इन लोगों को लगेगा कि मुझे कुछ आता ही नहीं है।
अरे क्या सोच रहे हैं आप लोग, हम ये रिश्ता पक्का समझे?
आ, पाँच मिनट, हमें अकेले में बात करनी थी।
ठीक है जी।
फिर तीनों अकेले में जाते हैं।
बेटा, लड़की तो बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी लग रही है।
अरे लेकिन लड़की गुणी है, संस्कारी है।
लेकिन ज़्यादा पढ़ी लिखी रहेगी तो उंगली पर नचाएगी।
माँ, अब मुझे कजरी पसंद है, भले ही मुझसे ज़्यादा पढ़ी लिखी है।
फिर नखरे सहने के लिए तैयार रहना। वैसे जब लड़की के माता पिता ने इसकी पढ़ाई पर इतना खर्चा किया है तो दहेज भी मोटा मिलेगा।
सही कह रहे हो जी।
फिर तीनों सबके सामने आकर बैठ जाते हैं। हो गई कन्वर्सेशन?
अब जी भाभी, हमें कजरी बहुत पसंद है।
हाँ, हम इसे अपने घर की बहू बनाने के लिए तैयार हैं। बस हमारी छोटी सी शर्त है कि लड़की जब हमारे घर आए तो सोने और पैसों से लदी होनी चाहिए, किताबों से नहीं। और बारात में हमारे रिश्तेदारों की जमकर खातिरदारी होनी चाहिए और विदाई के समय सबको महंगे महंगी गिफ्ट। बस यही कुछ चीज़ें थी जो बात करनी थी।
ये सुनकर कजरी की माँ को चक्कर आ जाता है।
आप ठीक तो है ना बहन जी?
हाँ, पहले से बेहतर हूँ, लेकिन आप लोग इतना दहेज मांग रहे हैं, कैसे चलेगा?
दहेज नहीं आंटी जी, <laughs> ये तो गिफ्ट मांग रहे हैं। अब आपकी बेटी इतनी पढ़ी लिखी है तो इतना तो आप दे ही सकते हो ना उसके लिए।
अगर लड़की पढ़ी लिखी ना भी होती तो हम एक जोड़े में ब्याह कर ले जाने के लिए तैयार थे, लेकिन पढ़ी लिखी लड़की के नखरे संभालने हैं तो उसके लिए हम खुश रहे ये भी तो ज़रूरी है ना।
आपको किसने कहा कि कजरी पढ़ी लिखी है?
बेटी तुमने ही तो कहा वो आई ए एस एम एफ है। अब इतनी बड़ी डिग्री बता दी तो हम क्या ही कहें।
हाँ मुझे तो पता भी नहीं है कि ये क्या होता है। आ, मैं क्या कहूँ अब।
तभी सारे घर वाले जोर जोर से हंसने लगते हैं।
आप लोग ऐसे हंस क्यों रहे हो?
इसलिए क्योंकि मैंने आपको बताया था कि कजरी पढ़ी लिखी नहीं है, फिर भी आप कंफ्यूज हो गई।
क्यों झूठ कह रही हो? अभी तो बताया ना कि आई ए एस एम एफ ये क्या है तो फिर?
सच्ची तो कहा इसने, in all subject matric fail है हमारी बिटिया।
ये सुनकर वहां आए सभी लोग हक्के बक्के हो जाते हैं और फिर पता चलता है कि लड़का भी कुछ खास पढ़ा लिखा नहीं है, जिसके बाद कजरी की शादी हो जाती है जोगेश से और फाइनली उसे भी उसका परफेक्ट मैच मिल ही जाता है।